नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम हरियाणा जीके का जो हमारा आज का लेक्चर है, इस लेक्चर में हम जो हरियाणा का भूगोल है हम उसको डिस्कस करेंगे। इसमें जो हरियाणा की जो फिजियोग्राफी है, हरियाणा की जो भौगोलिक स्थिति है, कहाँ पे क्या पाया जाता है उसको हम स्टडी करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। फिर पहले हम बात कर लेते हैं कि हरियाणा की इंडिया के हिसाब से भौगोलिक स्थिति क्या है। अगर हम थोड़ा सा दिशाओं के बारे में जानते हैं तो बताना चाहेंगे, इस तरफ हमारी कौन सी डायरेक्शन होती है, इस तरफ हमारी होती है नॉर्थ, जिसको हम बोलते हैं उत्तर। नीचे की तरफ क्या होती है, साउथ, दक्षिण। इस तरफ क्या होती है, ईस्ट, पूर्व, और इस तरफ क्या होती है, वेस्ट। ठीक है जी, ये हमारी दिशा का हिसाब किताब है। अगर हम बात करें कि हरियाणा कहाँ पे स्थित है तो आप याद रखिएगा इसके बीच में हमारा हरियाणा आएगा, तो कहाँ कहना होगा आपको हरियाणा कहाँ पे, हरियाणा इंडिया के नॉर्थ वेस्ट में पड़ता है, इसका ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं जब हरियाणा उन्नीस सौ छियासठ में अलग हुआ तो ये कौन से नंबर का राज्य बना, ये बना था सेवेंटी नंबर का राज्य। इसे हिमाचल भी हुआ था, हिमाचल बना था अठारहवें नंबर का और ये हरियाणा बना था सतारहवें नंबर का, ये राज्य बना था, इसको याद रखना। अब थोड़ा सा हम देख लेते हैं यहाँ पे कौन कौन है। हरियाणा के इस तरफ क्या है, इस तरफ हमारा पंजाब आता है, ठीक है। इस तरफ क्या है, ऊपर की तरफ हिमाचल है, ओके। इस तरफ क्या है, इस तरफ उत्तराखंड है, और ये क्या है, ये है यूपी। और नीचे की तरफ क्या है, राजस्थान। कभी-कभी हमारे एग्जाम में हमको पूछ लिया जाता है कि बताइए कि हरियाणा को किस राज्य की बाउंड्री टच नहीं करती है, तो जम्मू कश्मीर टच नहीं करेगा, ठीक है, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। मध्य प्रदेश तो नहीं टच करेंगे। तो ये पांच राज्य हैं, तो याद रखिएगा पांच राज्य हैं जो हमारे हरियाणा को टच करते हैं। एक और बात, क्या हरियाणा किसी कंट्री को, क्या किसी देश को टच करता है? नहीं। हरियाणा क्या है, अंदर आता है, लैंड लॉक है, ठीक है जी। तो बाहर की तरफ किसी स्टेट से बाहर की तरफ किसी कंट्री को ये टच नहीं करता, इसको ध्यान रखना। एक बात और, कुछ बातें और पूछी जाती हैं, जैसे कि हरियाणा कितनी यूटी, कितनी यूटी यानी, अ, केंद्र शासित प्रदेश इसको टच करता है। हरियाणा दो को करता है, एक क्या है, एक तो हमारा यहाँ दिल्ली है और दूसरा कौन सा है, चंडीगढ़। चंडीगढ़ और दिल्ली दो इलाकों को टच करता है। तो ये कुछ जानकारी है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब आगे आते हैं, आगे हम बात कर रहे हैं एरिया की वाइज। देखो जब एरिया, आज हरियाणा का जो एरिया है, अगर जो इंडिया के एरिया के हिसाब से कितना परसेंट है, तो याद रखना 1.34% है इंडिया के एरिया के हिसाब से। अगर बात करते हैं किलोमीटर स्क्वायर में कितना है, तो double four two one two, दो सौ बारह किलोमीटर स्क्वायर है। स्टूडेंट्स क्या होता है, कुछ बच्चे चीज़ों को भूल जाते हैं। मुद्दे को मैं पहले भी कहता हूँ कि डाटे को एब्जॉर्ब करना अपने आप में बड़ी बात है।
तो डाटा को एब्जॉर्ब कैसे करना है, तो मैंने एक छोटी ट्रिक बताई थी। अगर मैं हरियाणा की बात करूं, हरियाणा का जो पहला अल्फ़ाबेट है वो क्या आता है, एच आता है। एच को अगर बात करते हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट में कौन से नंबर पे आता है, ये आता है एट नंबर पे आता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना, क्या देखो चार प्लस चार आठ आ रहा है, तो कुछ ट्रिक्स होती हैं, देख लीजिएगा। अगर आपको इतना भी ज़्यादा ना फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास है, चार चार आठ, तब भी आपका कार्य हो जाएगा। वैसे यहाँ भी देखिए, यहाँ भी कितना परसेंट दिया हो, वन पॉइंट थ्री फोर परसेंट है ना, वन पॉइंट थ्री परसेंट। ये क्या है, ये टोटल इंडिया का जो एरिया सौ परसेंट है उसका कितना परसेंट हरियाणा का एरिया है, तो है वन पॉइंट थ्री फोर परसेंट। अगर आप ध्यान से नोटिस करना, अगर मैं वन और थ्री को भी ऐड करूँ तो यहाँ भी चार ही बन रहा है। तो ये कुछ ट्रिक्स होती हैं, इसके थ्रू देखो चीज़ों को विजुलाइज करें, उससे क्या होता है, हमारा जो दिमाग है, हमारा दिमाग शब्द कम समझता है, हमारा दिमाग तस्वीरें बेहतर समझता है। जब भी आपको चीज़ को याद करना हो कोशिश कीजिए उसकी तस्वीर बनाने की। जैसे कि मैंने आज आपके सामने तस्वीर बनाई है कि area double four H eight four four eight और परसेंटेज वन पॉइंट थ्री वही फोर ही होगा। चलिए आगे बात करते हैं। तो इस क्षेत्रफल के मामले में हरियाणा ट्वेंटी वन पे है। अगर बात करें टॉप पे, टॉप में कोई शक नहीं है। अगर टॉप की बात करते हैं एरिया के हिसाब से तो वो क्या है, अगर राज्य की बात करें वो है हमारा राजस्थान, ठीक है जी। अगर एरिया की बात सबसे कम, सबसे कम है वो गोवा। इन चीज़ों को भी याद रखिएगा, ये भी हमको पता होना चाहिए। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं जनसंख्या के मामले में, पॉपुलेशन की बात करते हैं। पॉपुलेशन हमारी जो हरियाणा की है, ये आप कह सकते हैं ये 25 मिलियन बताया हुआ है इन्होंने, आप इसको आसान भाषा में 2.5 करोड़ लिख सकते हैं, ठीक है जी। अगर परसेंटेज की बात करें तो परसेंटेज यहाँ भी कितनी हो जाएगी, 2.09% है, तो इसको ध्यान रखिएगा। ओके, ठीक है जी। अब आगे बात करते हैं कि पॉपुलेशन के हिसाब से अठारहवें नंबर पे आता है डेंसिटी। डेंसिटी क्या होता है कि डेंसिटी का मीनिंग होता है किसी पर्टिकुलर क्षेत्र में, किसी पर्टिकुलर एरिया में कितने लोग रहते हैं, उसको डेंसिटी कहते हैं। तो डेंसिटी के हिसाब से अगर बात करते हैं तो five seven three kilometre square, अगर स्क्वायर माइल तो वन फोर एट जीरो। देखिए जो वन माइल होता है वो वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर के आसपास होता है, तो उन्होंने यूनिट को कन्वर्ट किया है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, तो इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। ओके, एक बात मैं यहाँ बता दूँगा आपको, जो हमने पहले यहाँ पे एरिया पूछा था, कभी-कभी क्या होता है हमको ये भी पूछ लेते हैं किलोमीटर स्क्वायर में, कभी-कभी हमको एरिया स्क्वायर माइल में भी दिया जाएगा, कभी-कभी एग्जामिनर आपको यहाँ भी कंफ्यूज कर सकता है, तो कंफ्यूज नहीं होना हमको। अगर वैसा बोला जाए तो आपने क्या याद रखना, वन सेवन। अब यहाँ पे एक बात सोचिए, देखिए मैंने ट्रिक क्या बताई थी, एट वाले एच एट, यहाँ पे देखो वन और सेवन कितना हो रहा है, एट हो रहा है। ओके, कहते हैं ना भगवान मदद करता है, किसकी करता है, जो अपनी मदद खुद करते हैं, कैसे, पढ़ के। तो ये बातें हैं हमें देखनी होती है। चलिए अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं।
अब स्टूडेंट्स हम बताना चाहेंगे कि हमारा बच्चों के लिए जो हरियाणा जुडिशियल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हम एक टेस्ट कंडक्ट करवा रहे हैं। टेंथ सितंबर इसकी डेट है। अगर अभी तक आपने रजिस्टर नहीं किया इस टेस्ट के लिए तो आप कर सकते हैं। इसकी फ़ीस काफ़ी जेन्युइन है, नाइन्टी नाइन रुपीज़ फ़ीस है इस जो आपके इस टेस्ट के लिए। जो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, जो हमारी वेबसाइट है, जो हमारी ऐप है, उस पर जाकर आप रजिस्टर करवा सकते हैं। बाकी इसका लिंक है हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको दे देंगे। बाकी ये कुछ अवार्ड है हमारी तरफ से जो बच्चों को दिए जाएंगे जो टॉप थ्री में आते हैं। तो पहले बच्चे को हम हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप देंगे, मतलब कि वो बच्चा जो मेंस का है, जुडिशियल एग्जाम का तैयारी कर सकता है। नॉर्मली जी हमारा कोर्स सात आठ मंथ का होता है तो उसको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। इसके अलावा सेकंड स्टूडेंट को हम ग्यारह सौ रुपया कैश रिवॉर्ड देंगे और तीसरे स्टूडेंट को पाँच सौ रुपया रिवॉर्ड देंगे। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमारी तरफ से की जा रही है। इसके अलावा हम कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट भी चला रहे हैं, जिसमें हरियाणा जीके का टेस्ट हुआ है, उसमें भी काफ़ी बच्चों ने अच्छा परफॉर्म किया है। टेस्ट करते जाइए। बाकी इसके अलावा अन्य भी सुविधाएं हैं, इसका भी आप फ़ायदा उठा सकते हैं। चलिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा हरियाणा को देख लेते हैं कि हरियाणा के बारे में। हरियाणा का ये देखिए, ये हरियाणा का मैप आपके सामने है। तो हमें कभी-कभी क्या होता है, हमारे एग्जाम में कुछ क्वेश्चन बन जाते हैं। जैसे इसकी जो भौगोलिक स्थिति है, जैसे कि आपने हमने लास्ट में देखा कि हाँ ऊपर की तरफ क्या आता है, ऊपर की तरफ हमारा पंजाब है, इससे बना था, उस तरफ हरियाणा है, इस तरफ उत्तराखंड और यूपी आते हैं, और ये आपका दिल्ली है, है ना, ये आपका दिल्ली है। और ये देखिए ये आपका राजस्थान है, ये वाला एरिया राजस्थान है, ठीक है जी, इसको याद रखना। ठीक है, एक बात समझिएगा, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन भी आया हुआ कि हरियाणा के कितने राज्यों ने दिल्ली को घेरा हुआ है। पहली बात है दिल्ली को तीन तरफ से घेरा हुआ है इसने, किसने, हरियाणा के, हरियाणा ने। इसके कौन कौन से राज्य हरियाणा दिल्ली को टच करते हैं, तो चार है। पहला ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, मतलब सोनीपत, झज्जर, गुरुग्राम और फरीदाबाद। तो आपको इनका ही पता होना चाहिए, हमारे एग्जाम में इसके ऊपर भी क्वेश्चन बन जाते हैं, तो इसका भी ध्यान रखिएगा। अब चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए एग्जाम में क्वेश्चन आया था, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया कि बताइए हरियाणा जो राज्य है इसका वेस्टर्न मोस्ट, वेस्टर्न मोस्ट में पश्चिम की तरफ सबसे जो लास्ट में डिस्ट्रिक्ट कौन सा पड़ता है, जिला कौन सा पड़ता है, तो याद रखना जिला सिरसा है, जो सबसे बड़ा जिला है हरियाणा का सिरसा सबसे ला इस, इसकी तरफ पश्चिम की तरफ पड़ता है। लेकिन कभी-कभी हमें क्या, हमें डिस्ट्रिक्ट नहीं पूछते, हमें गांव पूछ लेते हैं। तो गांव जा रखिएगा चौटाला गांव, तो हमारे जाने माने एक्स सी एम तो वहाँ से बिलोंग करते हैं, और देवी लाल जी वो भी सीएम रह चुके हैं, वो भी चौटाला यहीं से बिलोंग करते हैं, चौटाला गाँव से। तो समझिएगा इसको कि यहाँ पे वेस्टर्न मोस्ट में आपने इनको टिक करना है। लेकिन अगर बात करता हूँ दूसरी तरफ आपका ईस्टर्न की तरफ, eastern most point of Haryana, तो याद रखना अगर डिस्ट्रिक्ट बोले तो यमुनानगर, और अगर गांव बोले तो गांव है तेजेवाला। तो ये विलेज कौन सा है, तेजेवाला, हरियाणा का वेस्टर्न मोस्ट है। लेकिन अगर ऊपर की तरफ बात करें northern, okay northern most point होगा, तो नॉर्थर्न मोस्ट में डिस्ट्रिक्ट पंचकुला और गांव विलेज, जो विलेज है वो शाहपुर आएगा, इसको ध्यान रखिएगा। और उसी तरह नीचे की तरफ अगर बात करते हैं साउथर्न मोस्ट पॉइंट बात करते हैं, तो साउथर्न मोस्ट में जो डिस्ट्रिक्ट है वो म-, अपना मेवात है और आपका गांव दोहा है। तो ये कुछ चीज़ें हैं, इसके ऊपर भी हमारे एग्जाम में क्वेश्चन बन जाते हैं, हमें ध्यान रखना है। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड। देखो हमारे एग्जाम में नॉर्मली हम इस पर भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि बताइए कि जो हरियाणा है लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड इसकी भौगोलिक स्थिति क्या है। इसको ये देखो सिंपल जो फैक्ट है ये हमको याद होने चाहिए, लेकिन इससे पहले हम क्या करते हैं कि हम जो लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड है इसका कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, होते क्या है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि लैटिट्यूड के बारे में कि लैटिट्यूड क्या होता है। देखो लैटिट्यूड आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं कि नॉर्मली देखो होता है, पहली बात एक बार समझना, अगर मैं लैटिट्यूड की बात करता हूँ या फिर लॉन्गिट्यूड की बात करता हूँ, ये कुछ काल्पनिक रेखाएं हैं, काल्पनिक रेखाएं हैं, इन रियलिटी में कोई ऐसी रेखा हमारे पृथ्वी के ऊपर बनी नहीं हुई, इस बात का ध्यान रखिएगा। इन रेखाओं का अपना अपना महत्व होता है, ठीक है। जो डिफरेंट डिफरेंट जो भूवैज्ञानिक है या फिर कुछ ज्योग्राफी जुड़े हुए व्यक्ति हैं, उससे इनको कुछ थोड़ा सा आइडिया होता है। जैसे आपको बात करते हैं जो लैटिट्यूड है, लैटिट्यूड आप याद रखिएगा, लैटिट्यूड आसान भाषा में लैटिट्यूड मतलब लेटी हुई, तो ये लाइनें लेटी हुई ना, रेस्ट कर रही है, लेटी हुई है, तो ऐसी ये लाइनें होती है। आप देख सकते हैं ये बीच में जो आप लाइन देख रहे हो, एक मिनट कलर चेंज कर लो पेन का, थोड़ा सा विजिबल हो जाएगा आपको। देखिए जो बीच में ये आप लाइन देख रहे हैं ना, ये वाली बीच में लाइन, इसको कहा जाता है जीरो डिग्री। अगर माना जाए, अगर इसी रेखा के साथ साथ अगर हम अर्थ को बीच में से काट दे तो ना ये दो अर्धगोले बन जाएंगे, दो हेमिस्फीयर बन जाएंगे। ऊपर वाला जो पोर्शन है इसको कहा जाता है नॉर्थन हेमिस्फीयर। क्या बोलते हैं? नॉर्थन हेमिस्फीयर। हेमिस्फीयर मीन अर्धगोला। और जो साउथ वाला है इसको बोला जाता है, इस लाइन के नीचे, उसे कहते हैं साउथर्न हेमिस्फीयर। ओके, अब एक बात समझना, जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे तो ये डिग्री है ना, जो डिग्री ये बढ़ती जाएगी। जैसे ऊपर तरफ जाएंगे one degree north, two degree north, ऐसे चलते, और सबसे लास्ट में होता है वो होता है नाइन्टी डिग्री नॉर्थ, इसको बोलते हैं नॉर्थ पोल। इसे नॉर्थ पोल कहा जाता है, इसको याद रखिएगा क्योंकि नॉर्थ है तो नॉर्थ में आएगा। ऐसे नीचे की तरफ जाएंगे तो ऐसे नीचे डिग्री बनती है, लेकिन उसको नॉर्थ नहीं बोले साउथ बोलेंगे, टू डिग्री थ्री डिग्री, और लास्ट में यहाँ पे नाइन्टी डिग्री साउथ आती है, यहाँ पे क्या बोलते हैं इसको साउथ पोल बोलते हैं।
ये दक्षिणी ध्रुव कहा जाता है, ठीक है जी। अब ये रेखाएं हैं। अब मुद्दे की बात क्या है कि हमारा हरियाणा कहाँ पे आएगा, इंडिया कहाँ पे आएगा, इसको हम समझ लेते हैं, ठीक है जी। तो देखिए बताएंगे इसके ऊपर भी। अब साथ में ये भी समझ लो, लॉन्गिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, लॉन्गिट्यूड आप इसको याद करिए, लॉन्गिट्यूड कोई व्यक्ति कितना लॉन्ग है, है ना, कितना लंबा है, कैसे पता लगेगा? जब वो खड़ा होगा, जब उसकी वो खड़ा होगा बिल्कुल स्ट्रेट, तो हमें आइडिया हो कितना लॉन्गिट्यूड है, ठीक है जी। तो ये रेखाएं कुछ ऐसी होती हैं जैसे आप देख सकते हैं, इनकी ये वाली रेखा है, ये मेन है, ठीक है जी, ये वाली रेखा मेन है, इसको कहा जाता है जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन। अब मुद्दे की बात क्या है, अब मुद्दे की बात है इस रेखा को कैसे डिसाइड किया गया। देखो डिसाइड कैसे किया, जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो भाई सबसे लास्ट इन्होंने बीच में किया सबसे बड़ा सर्कल, तो डिसाइड करा जीरो डिग्री। यहाँ पे क्या किया गया, एक आपने सुना होगा एक टाइम पे हमारे इंडिया पे क्या पूरे वर्ल्ड में अंग्रेजों ने अपना दबदबा रखा, तो उन्होंने क्या है जो प्राइम मेरिडियन है, जो रेखा जीरो डिग्री अपने वहाँ से पास करवाई। ये जो रेखा है ना, ये एक लोकेशन है, लोकेशन का नाम है ग्रीनविच, ग्रीनविच लोकेशन है, वहाँ से पास होती है जो लंदन में है, ठीक है जी। तो आपने नोटिस किया होगा, कभी कभी आपने देखा मोबाइल में सेटिंग आती है, लिखा होता है ना plus five thirty G M T India के हिसाब से। बेसिकली कहना क्या चाहते हैं, देखो ये इन रेखाओं का मेन मकसद क्या होता है कि टाइम डिसाइड करना। ये रेखा हमारे लिए काफ़ी उपयोगी होती है। जैसे उदाहरण के तौर पे आपने नोटिस किया होगा, आपने अगर आपके रिलेटिव्स बाहर बैठे हैं उनसे बात करते हो तो बोलते हैं ना यहाँ पे रात के इतने बजे हैं, यहाँ पे इतना टाइम हुआ है, तो टाइम का डिफरेंस कैसे है। देखिए बेसिकली समय एक है, समय अलग नहीं है, समय एक ही है, पर हुआ क्या, वो सब ने अपना लोकल टाइम डिसाइड किया गया। हर एक जगह का जो लोकल टाइम होता है वो होता है सूरज की रोशनी के हिसाब से। अगर मान लीजिए जैसे सामने कैमरा है, जो मैं सामने खड़ा हूँ तो जिस कैम मेरी रोशनी पड़ रही है, कैमरा मान लीजिए, कैमरे मान लो कोई बल्ब की तरह मान लीजिए, यहाँ रोशनी पड़ी, यहाँ दिन होगा, लेकिन मेरी बैक साइड में क्या होगा, रात होगा। इसीलिए जो ये रेखा है ना लॉन्गिट्यूड, इसका यहाँ पे काफ़ी उपयोग होता है। ये क्या करते हैं, कोई पर्टिकुलर एरिया है वो इस पर्टिकुलर रेखा को अपनी मेन लाइन मान लेता है, तो उसके हिसाब से वो दिन रात का समय का लोकल टाइम डिसाइड अपना डिसाइड करते हैं। ओके, अब थोड़ा सा आपको बेहतर ढंग से आपको समझाने की कोशिश करते हैं। ये हमने क्या किया, अर्थ को प्रॉपर खोल दिया है। अब ध्यान देखिए, ये देखिए जो बीच में बिल्कुल हमारी थी, जो हमारी इक्वेटर है, ओके, ये देखिए ये हमारी इक्वेटर है। यहाँ पे इसका कलर चेंज नहीं हुआ, कलर ब्लैक कर देते हैं, थोड़ा विजिबल रहेगा आपको। ये देखिए, ये रेखा दिख रही है ना, ये वाली, ये बिल्कुल सेंटर में जा रही है, ये आपका इक्वेटर है, इसको जीरो डिग्री बोला गया। ऊपर की तरफ twenty degree, forty degree, sixty degree है ना, ये क्या है, ये नॉर्थ की तरफ है, ये नीचे साउथ की तरफ है। आप एक बात समझिए, एक बात समझिए, इंडिया ये, ये हमारा इंडिया है, इंडिया की स्थिति हमारे यहाँ पे है। तो एक बात समझ आ गई कि जो रेखाएं जो रेखाएं, जो बात करें लैटिट्यूड रेखाएं, तो वो नॉर्थ में ही आएंगे ना। अगर मैं बात करूँ इंडिया कहाँ पे आता है, तो इंडिया डेफिनेटली, मुझे चलो एग्जैक्ट आइडिया नहीं है, डिग्री मुझे पता नहीं है, पर इतना कंफर्म होगा ये वाला नॉर्थ में आएगा, है ना, क्योंकि ये नॉर्थर्न हेमिस्फीयर का पार्ट है ना, तो इतना कंफर्म हो गया मुझे। देखो ऑप्शन में तुमको साउथ भी होगा तो मैं साउथ उसको उड़ा देना, ओके। तो ये नॉर्थ। अब देखो यहाँ पे ये देखिए, ये है जीरो डिग्री, ये कौन सी जीरो डिग्री जो हमने बात की लॉन्गिट्यूड, लंबी लाइन है ना लॉन्गिट्यूड, इसको हम बोलते हैं प्राइम मेरिडियन में बोलते हैं इसको, ठीक है जी। अब यहाँ की तरफ इसको बोला जाता है ईस्ट, यहाँ ईस्ट होता है ना, इस तरफ क्या होता है वेस्ट। तो एक बात समझिए, अगर मैं इस रेखा के हिसाब से बात करूँ तो हमारा इंडिया कहाँ आएगा, हमारा इंडिया ईस्ट में आएगा। ऐसी कई रेखाएं होंगी, ऐसी कई लॉन्गिट्यूड रेखाएं होंगी, इंडिया भी किसी रेखा के बीच में आता होगा। तो एक बात तो कन्फर्म है, ये रेखा क्या होगी, ईस्ट होगी। यस नो, यस नो। फिलहाल हमने क्या करना, फिलहाल हमने फोकस करना किसके ऊपर, जो हरियाणा, हरियाणा हमारा यहाँ पे आता है, तो हमें यहाँ फोकस करना, हमें यहाँ के लैटिट्यूड और यहाँ का लॉन्गिट्यूड जानना है। चलिए फिर उसके ऊपर आते हैं। ये देखिए, ये हमने यहाँ बताया लैटिट्यूड हरियाणा के लिए। अगर हरियाणा की बात करते हैं कंफर्म है नॉर्थ में आएगा, तो देखिए नॉर्थ में ही आ रहा है। अगर सबसे नीचे रेखा है तो वो है thirty degree thirty five dash north. ये क्या है जो आपको बताया था ना, गांव है दोहा गांव जो टच करता है, तो ये वाला ये रेखा है, इसको मत भूलिएगा। दूसरा ऊपर की तरफ अगर बात करते हैं तो जो शाह-, शाहपुर का है ना, शाहपुर पंचकुला हमारा सबसे ऊपर की तरफ जो नॉर्थ मोस्ट पॉइंट है, गांव है जो शाहपुरा, तो वहाँ से जो लाइन निकलती है वो क्या है twenty seven degree thirty nine dash. तो याद रखिएगा ये हमारे लैटिट्यूड है। अब आगे देखते हैं लॉन्गिट्यूड देख लेते हैं। लॉन्गिट्यूड हमारा कौन सा है, हरियाणा का। हरियाणा का लॉन्गिट्यूड देखिए, अब बात करें चौटाला, देखो सबसे यहाँ चौटाला था ना अपन सिरसा में, तो वहाँ पे रेखा देखते हैं seventy four degree twenty eight dash east में, ठीक है। और इस दूसरी तरफ क्या आती है seventy seven degree thirty six dash, ठीक है, जो तेजे वाला गाँव है जमुना नगर में, उसको टच करती है। तो ये हमारे लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड लाइंस हैं, इसका आपको पता होना चाहिए। ये मैंने दोनों इकट्ठी लिख दी है, थोड़ा समझ लीजिएगा, आपको समझ आ गया होगा यहाँ पे, ठीक है जी। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, ये नोट कर लीजिएगा। अगर मोटा साइड लगाओ ना तो लगाना ये तीस के आसपास है और ये वाला सेवेंटी फाइव के आसपास है, है ना, तीस के आसपास सेवेंटी फाइव के आसपास। कभी कभी क्या होता है ऑप्शन, हमें ऑप्शन ऐसे मिल जाते हैं, अगर रफ सा आइडिया भी हो तब भी हमारा आंसर टिक हो जाता है। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। देखिए बात करते हैं कि जो हरियाणा की जो जहाँ पे जो फिजियोग्राफी है, यहाँ पे जो भौगोलिक आपकी रचनाएं हैं, कहाँ पे पहाड़ है, कहाँ पे मैदान है, उसी हिसाब से हरियाणा को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया। देखो अलग-अलग व्यक्तियों के द्वारा अलग-अलग भाषा दी गई है, ठीक है जी, कुछ अलग कहते हैं, ठीक है, लेकिन नॉर्मली आपने बात याद रखना, क्योंकि जो हमने जो सरकारी आंकड़ा है, जो आपके हरियाणा की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ पे हमने देखा कि बोला जाए कि हरियाणा को कितने हिस्सों में डिवाइड किया जाता है, तो याद रखना पाँच।
तो this is official data, this confirm है, ठीक है जी। पांच हिस्सों में डिवाइड किया जाता है हरियाणा को, उसकी फिजियोग्राफी के हिसाब से, टोपोग्राफी के हिसाब से, जो मतलब पहाड़ है, मैदान है, जैसा भी इलाका है, ठीक है जी। तो कौन कौन से, पहला देखिए, पहला क्या है, पहला है सैंडी प्लेन। सैंडी प्लेन मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ पे you can say like पानी कम होता है, बारिश कम होती है, बारिश के कारण के मिट्टी रेतीली हो जाती है, तो सेमी, तो सेम, अपन सेमी एरिड भी बोलते हैं इसको, सैंडी प्लेन, तो ये हो जाता है। इसके अलावा अलूवियल प्लेन, अलूवियल प्लेन इसको हम हिंदी में बोलते हैं जलोढ़ मिट्टी। क्या बोलते हैं, जलोढ़ मिट्टी। एक बात याद रखिएगा, हरियाणा में सबसे ज़्यादा जो मिट्टी पाई जाती है, मतलब जो कहें कि हरियाणा का मान लो अगर सौ परसेंट एरिया है तो सबसे ज़्यादा एरिया कौन कवर करता है, सबसे ज़्यादा जो एरिया कवर करता है वो अलूवियल सॉइल ही करती है। इसका भी ध्यान रखना, maximum area okay cover by this portion. मतलब पांचों जितने बताए, भले अरावली हो भले शिवालिक हो, तो सब में से सबसे ज़्यादा एरिया कवर करता है वो अलूवियल आपका आएगा, अलूवियल प्लेन आएगा। इसके अलावा आएगा अरावली। देखो अरावली क्या है, ये पर्वत श्रेणी हम डिस्कस करेंगे कहाँ पे पड़ती है ये अरावली पर्वत। उसके बाद शिवालिक है, शिवालिक है, और उसके बाद फुट हिल जोन, ठीक है जी, इसको भी डिस्कस करेंगे। मतलब फुट हिल मतलब हिल के फुट में, मतलब पैरों में, ये क्या है इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। चलिए तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं। ओके, अब थोड़ा सा एक मैं आपको ना आइडिया दे देता हूँ, थोड़ा ध्यान लगाना। देखो समझो, नॉर्मल एक बात समझो, पहले हमने क्या करते हैं, हमको पता है कि यहाँ माउंटेन्स है, ऊपर की तरफ क्या आते हैं, हिमालय आते हैं ना, हिमालय, ठीक है जी, ऐसे हिमालय रेंज आती है। ओके ओके, ऊपर की तरफ सबसे ऊपर की तरफ जो हिमालय आते हैं उसे कहा जाता है ट्रांस हिमालय। क्या बोलते हैं, ट्रांस हिमालय कहते हैं। देखो इसकी भी अपनी कहानी है। कहानी क्या है, कहते हैं यहाँ पे बेसिकली कहते हैं आज जो इंडिया बना हुआ है, ठीक है जी, ऐसे नहीं था। और काफ़ी समय पहले की बात करते हैं, कहते हैं एक प्लेट थी ऊपर की जो प्लेट, प्लेट मतलब जैसे बेसिकली लैंड का हिस्सा, ठीक है जी। तो कहते हैं जो नीचे वाली प्लेट थी ये थी इंडो ऑस्ट्रेलिया प्लेट। कौन सी प्लेट थी, इंडो ऑस्ट्रेलिया प्लेट, ठीक है जी। और ऊपर की तरफ क्या थी, यूरेशियन प्लेट। क्या, यूरेशियन। देखो एशिया और यूरेशिया, एशिया और यूरोप, एशिया और यूरोप, इसको बोलते हैं यूरेशिया। तो इसकी प्लेट को बोला गया यूरेशियन प्लेट। कहते हैं दो प्लेट थी आपस में, ठीक है जी। तो कहते हैं दोनों प्लेट जो प्लेट्स होते हैं ना आपस में ये, ये मूव करती हैं, मूवमेंट होती रहती है, अभी मूवमेंट हो रही है, ठीक है जी। तो समय के हिसाब से क्या कहते हैं, इनके बीच में एक समंदर होता था, उस समंदर का नाम था टेथिस सी। क्या नाम था, टेथिस सी। ओके, समय के हिसाब से दोनों एक दूसरे की तरफ आने लगे और बाद में क्या हुआ, दोनों टकराए, तो इस तरह से। एक बात समझना, अगर मान लो मैं एक सिंपल पेपर मान लेता हूँ, एग्जाम्पल लिख लेते हैं। देखिए जैसे मान लीजिए ये एक पेपर है ना, ठीक है जी, इसको पेपर है, ओके।
जब इसको मान लो कि दूसरे ऊपर यहाँ से आ रहा है, इसको कर रहा है, अगर प्रेशर डालेगा तो ऊपर ऐसे उठ जाएगा ना, है ना। ऐसे ही हुआ बेसिकली, ये एक प्लेट ऑलरेडी थी, ये दूसरी प्लेट है, जब ये आ रही है ना, आ रही है धीरे धीरे बढ़ रही है एक तरफ, तो इसने क्या किया, इसको ऊपर उठा दिया, जिस तरफ से क्या हुआ ऊपर कुछ जगह उठ उठ जाती है, जिस कारण से पहाड़ों का निर्माण होता है। तो ऐसे ही पहाड़ पाए जाते हैं। तो सबसे ऊपर ट्रांस हिमालय होता है, याद रखना ट्रांस हिमालय ये ये वाले हिमालय इसका हिस्सा नहीं है, इसको ट्रांस हिमालय अलग पार्ट है, क्योंकि इनकी चेक की गई है ना, जो जो पत्थर मिलते हैं तो यहाँ पाया गया वैज्ञानिकों के द्वारा, जो भू वैज्ञानिक होते हैं, तो क्या ट्रांस हिमालय इसका हिस्सा नहीं है। ये वाला जो है ये हिमालय है, इसमें क्या क्या आता है, इसमें आपका आता है ग्रेट हिमालय, ग्रेट हिमालय आता है, इसको आता है मिडल आता है, ठीक है जी, इसको लेसर हिमालय बोलते हैं, मिडल हिमालय को, और लास्ट वाला आता है आउटर हिमालय, क्या आता है, आउटर हिमालय। ओके, अब मुद्दे की बात समझो, यहाँ पे क्या बताना चाहूँगा, आउटर हिमालय को शिवालिक कहा जाता है, शिवालिक, ठीक है। वो क्यों? क्योंकि वो हरियाणा के कुछ राज्य है उसको टच करती है, ठीक है। यहाँ पे अरावली है। अब नीचे की तरफ क्या आता है, नीचे की तरफ हमारा आता है आपका जो अरावली हिल्स है। अरावली हिल्स तीन जगह को टच करती है, कौन कौन सी, राजस्थान को और कुछ हिस्सा हरियाणा का, कुछ गुजरात का। तो यहाँ पे हमारा आता है अरावली हिल्स आता है। ओके, तो एक तो हमारा शिवालिक हिल पढ़ेंगे जहाँ पे उस कहाँ हरियाणा कौन कौन से राज्य है, दूसरा नीचे तरफ कौन सा है आपका अरावली हिल्स हो गया। अब एक बात समझिएगा, ये जो एरिया देख रहे हैं राजस्थान, आप सभी जानते हैं कि राजस्थान बड़ा फेमस है ना, राजस्थान सबसे ज़्यादा एरिया है मिट्टी, रेतीली मिट्टी। तो जो इलाका जो इलाका राजस्थान को टच कर रहा है ना, तो एक बात याद रखना, वहाँ पे रेतीली मिट्टी पाई जाएगी, जिसे बोलते हैं ना सैंड, सेमी एरिड। ओके, और एक बात और, और बात करते हैं जो इसके अलावा यहाँ की नदी है कौन सी, घग्गर नदी, और यह है जमुना। जमुना नदी यहाँ से निकलती है। मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ, थोड़ा सा आपको ना ईजी रहेगा। देखो ये जो इलाका यहाँ घग्गर नदी निकलती है और यहाँ निकलती है जमुना, ठीक है। जमुना ये कुछ शहर है, जमुना नगर, ठीक है जी। जमुना यहाँ से निकलती है उत्तराखंड से, इसका ओरिजिन है स्टार्टिंग में, जमुनोत्री ग्लेशियर है। ओके, यहाँ से इसका निकलना होता है और गंगा के पहले पहले चलती है। ओके, बाद में इलाहाबाद पास जाके ये मिल जाती है गंगा से, ठीक है जी। तो इसके बीच में जो एरिया ना, ये आपका यू कैन से प्लेन्स होता है, ठीक है जी, जिसे हम क्या बोलते हैं, अलूवियल प्लेन्स बोलते हैं। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। चलिए स्टूडेंट अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्या बात है। चलिए स्टूडेंट देख लेते हैं। यहाँ पे हमने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे जो सबसे एक बात समझेगा, अगर बोला जाए आपको कि हरियाणा का कौन सा ज़्यादा एरिया किसके द्वारा, जो बड़े पहाड़ हैं है ना, बड़े जो सेमी रेड, तो यार है ना जो अलूवियल सॉइल है, अलूवियल सॉइल सबसे ज़्यादा जो एरिया है वो लेती।
चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं semi desert. Semi desert plain. Semi desert plain में जो मैंने बताया आपको, वो जो वाला इलाका है जो आपका राजस्थान को टच करता है, वो क्या होगा, वो आपका इसमें आ जाएगा, ठीक है जी। तो देखिए कहाँ पे साउथ वेस्ट पार्ट, देखो साउथ वेस्ट समझिएगा भौगोलिक स्थिति, अगर मैंने पहले बताया ऊपर की तरफ क्या होता है, ऊपर की तरफ नॉर्थ, इस तरफ क्या होता है, ठीक है जी, हमारा ईस्ट, और नीचे तरफ क्या होता है साउथ, और इस तरफ क्या होता है आपका वेस्ट। ओके, लेकिन बात करें ना इसके हिसाब से तो जो ये वाला एरिया है ये आपका इसके बीच में आ जाएगा, इसके बीच में, तो कहेंगे इसको साउथ वेस्ट। ओके, तो साउथ वेस्ट हमारा ये एरिया पड़ेगा। इसमें इलाके कौन कौन से आते हैं याद रखना, बिल्कुल जो है ना राजस्थान को टच करने वाले, सिरसा, यहाँ देखिए सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, चरखी दादरी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी और नूह। तो ये कुछ इलाके हैं जहाँ पे इस तरह की जो पाई जाती है। एक ये क्या बताया, ये एक्चुअली बताया हुआ कि जो समंदर तल से ऊंचाई कितनी है, जो समंदर है ना, समंदर का लेवल, उससे कितनी ऊंचाई है, तो 230 से 350 मीटर है। ये ऑफिशियल डाटा है जो हरियाणा की वेबसाइट पे गिवन है। देखिए अनफर्टाइल, देखो ये जो बात करते हैं अगर फसलों के हिसाब से, ये लैंड जो होती है ना इतनी फर्टाइल नहीं होती। अब पता है यहाँ पानी नहीं होगा तो पानी नहीं होगा तो कैसे अच्छी आपकी खेती की जाएगी, तो लैंड में वो इतनी ताकत नहीं होती, फसलों को उपजाऊ नहीं कहा जाता है इसको, कोई बारिश बहुत कम होती है। और आप जानते हैं वेजिटेशन, वेजिटेशन क्या होता है, हिंदी में कहते हैं वनस्पति। वनस्पति की परिभाषा क्या होती है, ऐसे पेड़ पौधे जो बिना किसी ह्यूमन इंटरफेयर के अपने आप उगते हैं, उसको बोलते हैं नेचुरल वेजिटेशन, ओके, या वेजिटेशन, ठीक है जी। अब यहाँ पे कौन कौन सी पाते हैं तो देख लेते हैं। आप जानते हैं सिर्फ हम बारिश, पत्तों का साइज़, यहाँ पे कौन से पेड़ पौधे पाए जाते हैं, उन पेड़ पौधों के पत्तों को साइज़ देख के बता सकते हैं कि वहाँ पे कितनी बारिश होती है। एक बात देखिएगा, जहाँ पे बारिश बहुत ज़्यादा होती है वहाँ पे पत्तों का साइज़ बड़ा होता है, लेकिन जहाँ पे बारिश कम होती है वहाँ पे पत्तों का साइज़ कम हो जाता है, ठीक है जी। और कई बार तो क्या होता है पत्ते कांटे का रूप लेते हैं। आप देखा ना कैक्टस, कैक्टस में क्या कांटे होते हैं, ठीक है जी, पत्ते कांटे बन जाते हैं। अब एक छोटा सा क्वेश्चन है आपसे, अगर पत्ते कांटे बन जाते हैं तो मुझे बताइए जो प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है तो कैक्टस में कैसे होती है, ये मेरा क्वेश्चन है, इसका आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए। देखते हैं कितने बच्चे पढ़ रहे हैं आजकल, है ना, ठीक है जी। अब आते हैं दोबारा फिर इसके ऊपर, ये कौन कौन सी वनस्पति यहाँ पाई जाती है, तो किक्कर, खैर, थॉर्न, थॉर्न में जो कंटीली जो होते हैं ना कांटे, श्रब, ठीक है जी, तो झाड़ियाँ, तो इस प्रकार की चीज़ें हैं हमारे इस सेमी डेजर्ट एरिया में पाई जाती हैं। एरिया मैंने आपको बता दिया। ओके, चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। आगे है अलूबियल प्लेन, अलूबियन प्लेन। देखो मैंने पहले ही बता चुका है कि ये वाला जो एरिया है यहाँ पे, ये वाला और ये वाला, ठीक है जी, तो ये वाला एरिया में जो बीच में जो एरिया आता है तो हमारा मैक्सिमम एरिया अलूबियल यहाँ पे सॉइल पाई जाती है, ठीक है, हिंदी में से बोलते हैं जलोढ़ मिट्टी, ठीक है जी। तो कहते हैं जो बेसिक बेसिकली जो ये एरिया बना है नदियों के द्वारा बनाया जाता है। नदियाँ क्या करती है आप समझिए, पहाड़ से नदी आती है, है ना, बड़े पहाड़ों से तेज होता है, गति तेज होती है, तो क्या करते हैं अपरदन के लिए, जिसको हम बोलते हैं इरोजन। इरोजन के साथ साथ क्या करते हैं, जो साथ साथ में चीज़ें होती है मिट्टी का कटाव वो करके लेके आती है। जब वो नीचे की तरफ आती है तो स्लो होती है और साथ में वो चीज़ें क्या करती है अपनी वहाँ बिछा देती है जो मिट्टी लेके आई होती है, तो गति स्लो हो जाती है। तो कहा जाता है तो इस तरह से इन मैदानों का आपका निर्माण होता है। तो अलूवियल सॉइल यहाँ पाई जाती है, ठीक है जी। अब थोड़ा देख लेते हैं गग्गर जमुना प्लेन, ठीक है जी। तो ये कुछ चीज़ें हैं, बताएंगे क्या क्या होता है। पहली बात समझेगा, मैंने बताया था कि सबसे मैक्सिमम जो सॉइल है वो यही है, 93.67% हरियाणा की, ठीक है जी। दो सबसे एरिया इसने कवर किया हुआ है। और इसके अलावा एक कौन कौन से एरिया में आता है, तो मारकंडा ये नदियाँ हैं, इन नदियों के द्वारा ये एरिया जो आपका ड्रेन किया जाता है, ठीक है जी। ज़िले कौन कौन से, कैथल, अम्बाला, कुरुक्षेत्र, जमुनानगर, करनाल, जींद, पानीपत, रोहतक, सोनीपत। देखो मतलब हरियाणा का मैक्सिमम जो इलाका है वो इनके इस एरिया में आ रहा है, तो इसको ध्यान रखिएगा। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब आगे देखिए, अब अलूवियल सॉइल है, इसकी भी अलग अलग कैटेगरी होती है। जैसे कि एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ था कि जो बांगर होती है, ये बांगर किस तरह की सॉइल होती है, ये होती है ओल्ड अलूवियल। जो ओल्ड अलूवियल का मीनिंग क्या है, ओल्ड अलूवियल का मीनिंग क्या है, जैसे मैंने बताया, हमने क्या बताया कि नदियाँ आती हैं, नदियाँ साथ में अपने क्या मलबा लेके आ रही है, मिट्टी लेके आ रही है, गति तेज होती है, तो इसलिए क्या करती है उस गति को पहाड़ों के साथ में बहा लेती हैं, उन जो उसका मलबा होता है, सेडिमेंट्स बोलते हैं उसको। लेकिन जैसे ही वो मैदानी इलाके में आती हैं तो गति स्लो होती है, जिस कारण से वो जो मलबा साथ में उसको वहीं पे छोड़ देती है। इस तरह से प्लेन का निर्माण होता है। ओके, अब होता है एक मिट्टी बहुत पहले बिछाई है, है ना, एक मिट्टी बहुत पहले बिछाई नदियों के द्वारा, और एक मिट्टी जो है, एक जो परत है वो अभी बिछाई जा रही है। तो ओल्ड मतलब जो मिट्टी जो बिछा के बहुत पहले की गई तो उसे बांगर बोलते हैं, अभी जो नई नई बिछाई गई उसे बोलते हैं खद्दर। तो आपने इनका भी याद रखना। देखो एक छोटी सी एग्जाम्पल दे देता हूँ, ट्रिक है। जैसे हम बात करते हैं बांगर, एक आपने फोक डांस है भंगड़ा, हमारा जो नेबर जो इलाका है, राज्य है पंजाब, पंजाब का जो नृत्य है, जो फोक डांस है वो है भंगड़ा। तो भंगड़ा उनका काफ़ी पुराना डांस है ना, जो भंगड़ा डांस है उनका काफ़ी पुराना ना, तो पुराना से क्या करना ओल्ड, ऐसे कुछ ट्रिक्स बना लेना ताकि हमको याद रहे। तो खद्दर हमारा न्यू हो जाएगा। इसके अलावा एक बात सुनिए, ये नदी है मरकंदा रिवर, तो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा इनमें से किस कौन से नदी है या फिर कौन सा प्लेन है जो मरकंदा नदी के द्वारा बनाया जाता, तो याद रखना बेट, तो इसको रखना। दूसरा क्वेश्चन है प्लेन जो गग्गर नदी के द्वारा बनाया जाता है उसे बोलते हैं, इसको हम नीली बोलते हैं और नैली भी बोलते हैं, दोनों आप उस तरफ से कर सकते हैं, तो इसको याद रखना। तो Bangar old, Khaddar new, plains made by Markanda bet और प्लेन मेड बाय गग्गर नीली या नैली, तो दोनों का आपने ध्यान रखना। इस प्रकार से क्वेश्चन हमारे बन जाते हैं। अब आगे आती है अरावली हिल। देखो अरावली हिल मैंने पहले बताया था कि तीन राज्य, अगर इंडिया की बात करते हैं तीन राज्य, हरियाणा, राजस्थान और गुजरात, इन तीनों को टच करता है, ठीक है जी। ओके, राजस्थान में भी, हरियाणा में इसकी सबसे जो ऊंची चोटी है अरावली। देखो अरावली हिल के बारे में खास बात समझिए, अरावली जो हिल है ना ये ओल्डेस्ट रेंज है, अगर बाई चांस आपको क्वेश्चन पूछा जाए ना कि भारत में, भारत में जो सबसे ओल्डेस्ट पर्वत श्रेणी है, जो माउंटेन रेंज, वो कौन सी है, वो अरावली है। जो म-, अपना हिमालय है ना, हिमालयन ओल्डेस्ट नहीं होता। अगर हिमालय के ऊपर क्वेश्चन आएगा ना तो उसमें याद रखना हिमालय को हम फोल्ड माउंटेन्स कहते हैं, ऐसा क्वेश्चन बन जाता है। जो मैंने बताया था ना ऊपर माउंटेन है हिमालय, फोल्ड माउंटेन, या फिर इसको यंग माउंटेन कैटेगरी में रखा जाता है, इसको याद रखना, ठीक है जी। तो अरावली को क्या बोलते हैं, अरावली को ओल्ड माउंटेन बोलते हैं। सबसे जिसकी ऊंची चोटी है ना वो गुरु शिखर है इसकी। गुरु शिखर जो अरावली की सबसे ऊंची चोटी है, राजस्थान में पड़ती है, ठीक है जी, इसको ध्यान रखना। एक है इस पर एक माउंट आबू फेमस लोकेशन भी है, वो भी राजस्थान में इसी पर्वत श्रेणी का ही वो हिस्सा है, अरावली रेंज का। अब हम बात करते हैं हरियाणा के हिसाब से, तो हरियाणा में कहाँ पाए जाते हैं। देखिए आप नोटिस कीजिए, हरियाणा का जो नीचे वाला इलाका है ना, नीचे वाला इलाका, यहाँ पे आपका ये पर्वत जो श्रेणी है जो अरावली है, ये पाए जाते हैं। इनकी हाइट कितनी है, 300 से 600 मीटर, ठीक है जी। तो इलाके इंडिया में राजस्थान स्टेट, ये स्टेट बताए हुए हैं, मतलब किन किन राज्यों में ये फैली हुई है, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, ठीक है जी। अब बात करते हैं हरियाणा के ज़िले कौन कौन से हैं। देखिए नीचे की तरफ बताया ना, नीचे देखो कौन कौन से आते हैं, तो गुरुग्राम आ रहा है, है ना, नूह आ रहा है, ठीक है, रेवाड़ी आ रहा है, तो ये आ रहा है। तो देखिए वही इलाके आएंगे, गुरुग्राम, फरीदाबाद, रेवाड़ी, भिवानी और महेंद्रगढ़। बस जो इलाके नीचे की तरफ हैं वो आपके यहाँ पे आएंगे। अगला है इसका हाईएस्ट हिल। देखो जिसकी सबसे ऊंची चोटी है जो हरियाणा में पाई जाती है। देखो इंडिया में अरावली हिल की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, वो तो है गुरु शिखर। लेकिन अगर बोला जाए अरावली हिल की सबसे ऊंची चोटी जो हरियाणा में पाई जाती है तो उसका याद रखना वो है दांसी हिल है, और ये कहाँ पाई जाती है, नरनौल टाउन है, वहाँ पाई जाती है, इसको याद रखना। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते, अब आगे आते हैं शिवालिक। देखो बताया था ना शिवालिक, मैंने बताया था ऊपर की तरफ आपको। अब ये ऊपर मैंने, अ, ऊपर का जो इंडिया है वो पार्ट लिया हुआ है, जैसे ऊपर का रेंज देख रहे हो, ठीक है जी, आपका काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, ठीक है जी, ये basically these are part of trans Himalaya, trans Himalaya का हिस्सा है। ओके, अब नीचे की तरफ क्या आता है, नीचे की तरफ यहाँ पे आपका ग्रेट हिमालय, देन फिर आपका मिडिल हिमालय, ठीक है, जिसको आप लेसर हिमालय बोलते हैं। देखो लेसर हिमालय लिखा हुआ है यहाँ पे, इसको मिडिल हिमालय बोलते हैं। ओके, और लास्ट वाला शिवालिक, इसको हम आउटर हिमालय बोलते हैं, आउटर हिमालय, आउटर ना बिल्कुल इसकी तरफ, तो आउटर हिमालय कहा जाता है। ओके, तो जो शिवालिक और आउटर हिमालय यही है। और मुद्दे की बात क्या है, हरियाणा से निकलती है, कौन कौन सा एरिया आपके सामने देख सकते हैं मैप में, ठीक है जी। तो देख लेते हैं, समझिए। तो डायरेक्शन कौन से, नॉर्थ ईस्ट ऑफ हरियाणा। देखो समझो, ये मैंने बताया हुआ बेसिकली, अगर डायरेक्शन मैंने फिर बताया ना, ऊपर की तरफ नॉर्थ, नीचे की तरफ साउथ, इस तरफ क्या हो गया हमारा ईस्ट, और इस तरफ क्या होगा, वेस्ट। अगर देखो ये यहाँ पे आ रहा है ना, ये क्या होगा, ये नॉर्थ ईस्ट। तो याद रखना अगर बोला जाए कि जो हमारा जो शिवालिक जो पर्वत है हमारा हरियाणा में कहाँ पाया जाता है, तो आप टिक करना हमारा नॉर्थ ईस्ट, तो नॉर्थ ईस्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है जी। अब बात करते हैं परसेंटेज। परसेंटेज मीन जैसे अलूवियल सॉइल था 93 के आसपास था, उसी तरह ये कितना परसेंट जो लैंड का हिस्सा है हरियाणा का ये लेता है या मतलब ऑक्यूपाई करता है, तो ये कितना 1.67%, ओके 1.67% करता है, ओके डन। एवरेज हाइट 900 1200 मीटर, ठीक है जी। और अब वो देखो पास समझिए, यहाँ पे जो अरावली है ना, अरावली को अलग अलग जैसे पंचकुला में है, अम्बाला, जम्मू, देखो तीन है ये इलाके, ये तीन डिस्ट्रिक्ट हरियाणा से जहाँ से अरावली निकलता है। अब देखो पंचकुला में जो अरावली का जो हिस्सा है इसको एक नाम दिया जाता है, इस पर्वत को वो दिया जाता है पर्वत श्रेणी को मोरनी, मोरनी हिल्स। अच्छा बात सुनो, पर्वत श्रेणी में समझते हो पर्वत श्रेणी और पर्वत में क्या डिफरेंस होता है? देखो माउंटेन, एक सिंपल माउंटेन, एक सिंगल माउंटेन, एक हो गया काफ़ी सारे माउंटेन एक साथ है, जो एक साथ माउंटेन होते हैं उसको कहा जाता है माउंटेन रेंज, आसान भाषा में श्रृंखला, पर्वत श्रृंखला, समझे। तो ऐसी माउंटेन रेंज है, तो इस माउंटेन रेंज का, अरावली माउंटेन रेंज का जो हिस्सा पंचकुला में आता है उसको बोलते हैं मोरनी हिल्स। ओके आगे बढ़ते हैं। अब देखिए थोड़ा सा हम देखते हैं कि जैसे हमने वहाँ पे दांसी पढ़ा था, अरावली की सबसे ऊंची चोटी हरियाणा में पाई जाने वाली। अब क्वेश्चन आए कि इसकी सबसे ऊंची चोटी किसकी हरियाणा में कौन सी पाई जाती है, तो देखिए यहाँ पे लिखा होगा कारो, इसको स्टार मार्क कर लेना, कारो सबसे ऊंची चोटी, और ये पंचकुला में ही है जी, हरियाणा की सबसे ऊंची चोटी भी है और ये पंचकुला में है। अब देखते हैं इसकी हाइट कितनी है। हाइट मैंने यहाँ लिखा पंद्रह सौ चौदह और वन फोर सिक्स सेवन। देखो मैं दो हाइट लिखी है, सुनो कारण क्या है दो लिखने का। ऑफिशियली जो मैंने जानकारी हमको दिखी है वो हमको ये दिखी है, लेकिन हमने क्या पाया काफ़ी एग्जाम में ना इसके ऊपर क्वेश्चन आया और ऑप्शन में ना पंद्रह से चौदह दिया गया और आंसर यही टिक किया गया, तो इसीलिए मैंने दो हाइट लिखी है। अगर आपको दोनों हाइट आ जाए तो ध्यान रखना, पर पंद्रह सौ के आसपास आंसर सही होगा इसका। और नॉर्मली हमने एग्जाम में ये आंसर देखा है तो इसलिए मैंने इसको भी लिख दिया मैंने यहाँ पे। अब चलते हैं आगे बात करते हैं नदियाँ। हरियाणा से काफ़ी नदियाँ बहती हैं, जैसे घग्गर बताया मैंने, जमुना है। इसके अलावा जो ये आपका शिवालिक रेंज है ना, शिवालिक सरस्वती, घग्गर, टांगरी, मरकंदा, ये इसका ओरिजिन है इन नदियों का, इसको ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं वनस्पति। देखो वनस्पति पंचकुला की बात करें, जो मोरनी की पहाड़ी है वहाँ मिलती है, चीड़ मिलती है, देवदार मिलता है। अगर बात करें जमुना नगर, जमुना नगर जमुना टच करती है तभी इसको बोलते हैं जमुना नगर। साल खैर तो ये मिलता है। अगर विशेष पूछा जाए, जैसे यहाँ पे मोरनी की पहाड़ी है, जमुना नगर में जंगल कौन सा है, तो कालेसर जंगल, तो याद रखना। देखो नेशनल पार्क भी है हरियाणा के, दो नेशनल पार्क है, एक सुल्तानपुर एक कालेसर, ठीक है जी। तो कालेसर फॉरेस्ट भी है तो जमुना नगर में पड़ता है। आगे है रिवर ओरिजिनेट फ्रॉम, देखिए ये तो मैं बता चुका हूँ ना आपको, ये बता चुका हूँ, इसको देख लीजिएगा।
अब आगे याद करते हैं फुट हिल, फुट हिल जोन। अब हमारा ये पांचवा जो हमारी पांचवी फिजियोग्राफी है उसको देखते हैं, फुट हिल। देखिए बेसिकली जो शिवालिक है ना, इसके फुट, फुट मीन इसके पैर, इसके पैर जो इलाका ये एरिया इसको बोलते हैं the foot hill zone, the piedmont zone. तो पाइडोमेंट का मीनिंग क्या होता है भूगोल में? पाइडोमेंट इसका मीनिंग होता है पाइडोमेंट का कि बेसिकली जैसे पहाड़ है, ऊंचा पहाड़ मैदान इलाका, क्या एक ऊंचा पहाड़ एक मैदानी इलाका, उसके बीच का ट्रांजिशन जोन होता है ना, उसको बोलते हैं पाइडोमेंट। ओके, तो इस बात को याद रखना। तो इलाका कौन कौन सा आता है? पंचकुला, अंबाला, जमुनानगर। ठीक है जी, देखिए आ गया ना पंचकुला, यहाँ पहाड़, यहाँ पे पहाड़, यहाँ पहाड़। जब पहाड़ मैदानी तरफ ना अपने परिवर्तन में आ रहे हैं ट्रांजिशन जोन, तो इसको हम पाइडोमेंट जोन बोलते हैं या फिर फुट हिल। ओके, तो याद रखना। एक बात समझिएगा, कभी पूछा जाए कि इसको वहाँ के जो लोकल लोग हैं वो क्या बोलते हैं, वो बोलते हैं घर। इसको याद रखना। These plains Ghaggar और जमुना, गग्गर और जमुना बताया था ना, गग्गर यहाँ पे है, जमुना यहाँ पे, इन दो नदियों के द्वारा इन नदियों को यहाँ पे सींचा जाता है, तो ड्रेन किया जाता है, तो इस बात को समझिएगा। ओके स्टूडेंट्स, ये हमने कुछ बातें समझी है। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। ये हम डिस्कस कर चुके हैं, गग्गर जमुना के आसपास है। बाकी जाते आते कुछ बातें और कर लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है हरियाणा के बारे में, इसके ऊपर भी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं तो हमको पता होना चाहिए। देखो बात करें हिरण, हिरण ये तो पता ही है ना, ब्लैक बक, ब्लैक बक ये वही है जो सलमान खान जी ने है ना इसको, ठीक है जी, सलमान खान, यहाँ पे सलमान खान लिख दिया, ब्लैक बक आएगा यहाँ पे, काला हिरण, ठीक है जी। तो ब्लैक बक जो है एनिमल वहाँ का है। ओके, कहाँ का? हरियाणा का। और पक्षी कौन सा है वहाँ का? स्टेट पक्षी कौन सा है? वो काला तीतर। देखो काला तीतर बोलते हैं, देखो वहाँ पे लोकल काला तीतर बोलते हैं, लेकिन अगर बोला जाए इसका वैसे नाम क्या है, वो है ब्लैक फ्रैंकुलिन। तो अगर बात फ्लावर की बात करें, फ्लावर लोटस, अगर बात करें ट्री, तो ट्री कौन सा है? पीपल। देखो हरियाणा बोला ना, हरियाणा, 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 परमात्मा घर, हरियर घर, तो भाई पीपल का वैसे भी हमारा धार्मिक है ना काफ़ी महत्व होता है इसका। पीपल वैसे भी बोला जाता है चौबीस घंटे के लिए ऑक्सीजन छोड़ता है, ठीक है जी, तो काफ़ी इसका इंपॉर्टेंस है। अब कभी कभी पता क्या होता है, कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन हमको सीधे नहीं आते, हमको साइंटिफिक नेम पूछ लेते हैं। अगर बाई चांस आपको बोला जाए कि स्टेट ट्री पीपल है, इसका साइंटिफिक नेम क्या है, तो याद रखना फिकस लियोजसा। देखो सीधी बात है, यहाँ पे तो आसान भाषा में इसको तुम याद भी नहीं कर पाओगे। तुम क्या करो, मैंने बताया ना पीपल जो है क्या है, धर्म के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, तो रिलीजियस, क्या रिलीजियस होता है ना, धार्मिक रिलीजियस, तो ऐसे याद कर लेना, नाम कुछ अलग है पर हमको हेल्प मिल जाएगी याद करने के। ओके, और इसको संस्कृत में क्या कहते हैं, अश्वत्थ।
संस्कृत में पीपल को अश्वत्थ कहा जाता है। अब पक्षी के ऊपर आते हैं, ब्लैक फ्रैंकलिन, ये सिंपल है, इसके साइंटिफिक नेम में हमें मुश्किल नहीं होगी, मिलता जुलता ही है, आसान से कर लोगे। और बाकी इसका, इसको आप क्या बोलते हैं, काला तीतर। ओके डन, चलते हैं आगे चलते हैं। पहले स्पीकर कौन है? शन्नो देवी। शन्नो देवी जो इनकी विधानसभा है, पहले स्पीकर हुई है। ओके, अगर बात करते हैं इनका जो हाई कोर्ट है, जो पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट एक ही हाई कोर्ट है, ठीक है, जो दोनों स्टेट को देखता है, तो उसके मेन अभी मुख्य न्यायाधीश रविशंकर झा है। और पहले कौन थे? जस्टिस रामलाल। देखो इसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, इसको ध्यान रखना। कैपिटल राजधानी चंडीगढ़ है। चंडीगढ़ शहर पता नहीं एक आर्किटेक्ट थे, उनका नाम था ली कोर्बियस, ली कोर्बोसियर। ओके, इस आर्किटेक्ट ने ये चंडीगढ़ शहर डिजाइन किया था। इंटरनेशनल बाउंड्री, क्या किसी अन्य देश को क्या ये टच करता है हरियाणा? बिल्कुल नहीं। हरियाणा अपना पंजाब करता है लेकिन हरियाणा नहीं करता, ठीक है, नो। नेशनल बाउंड्री पांच स्टेट बता चुका हूँ, पांच स्टेट है, पांच राज्य है जिसको टच करता है। और यूटी की बात करें तो दो यूटी है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, तो हमने यहाँ पे नोट डाउन कर दिए हैं। पढ़ते रहिए और साथ में नोट्स बनाते जाइए। देखिए जैसे हमने पहले ही बोला है कि हम इसका बराबर टेस्ट ले रहे हैं, वीडियो को देखिए, बार बार देखिए और साथ में जो टेस्ट होता है उस टेस्ट को मिस मत करिए, ठीक है। वो टेस्ट के द्वारा हमें क्या होता है, बेसिकली समटाइम हम वीडियो देखते हैं, हमें ये नहीं पता होता एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बनते हैं, तो हम क्या करते हैं मेन चीज़ को हम स्किप कर देते हैं। तो क्या करिए, टेस्ट देंगे ना तो टेस्ट आपको उस पर आपको आइडिया हो पाएगा हम कहाँ पे आप स्टैंड करते हैं। चलिए स्टूडेंट, आज के लिए इतना काफ़ी है, धन्यवाद आपका। बाकी कोई डाउट हो, कोई कुछ क्वेश्चन हो तो आपका कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, तो नेक्स्ट वीडियो हम कवर करने की कोशिश करेंगे। चलिए स्टूडेंट, आज के लिए काफ़ी है, थैंक यू सो मच, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।